गाइस, रिसेंटली एक वीडियो निकल कर आई है जिसमें एक मेंस फिजिक एथलीट को कॉन्टेस्ट में प्राइज़ को किक करते देखा गया। उनका कहना था कि ये करप्शन को किक है, किसी भी तरह की करप्शन किसी भी कंट्री में किक करनी ही चाहिए। ये इंसिडेंट एक कॉन्टेस्ट में विनर अनाउंसमेंट के बाद हुआ और रनर अप जिनका नाम Jahid Hasan Shuvo बताया जा रहा है, उन्होंने ऐसा किया और प्राइज़ को किक किया बार बार ON stage. वीडियो में आप देख सकते हैं कि एग्जैक्ट इंसिडेंट क्या हुआ होगा। ये Bangladesh Bodybuilding Federation के थ्रू ऑर्गेनाइज्ड कॉन्टेस्ट था। इस पर इस वीडियो में क्लियरली मोमेंट को देखा जा सकता है। Shuvo वो बॉडी बिल्डर जिन्होंने प्राइज़ को किक किया, वो जजेस के डिसीजन से खुश नहीं थे और उनका मानना था कि इस कॉन्टेस्ट में विनर को एडवांटेज दिया गया है। इंसिडेंट के बाद BABF Federation यानी Bodybuilding Federation of Bangladesh ने IFBB से कंसल्ट करके एथलीट को लाइफ टाइम बैन कर दिया है फ्रॉम कंपटीशंस। क्राउड भी इस बैन को अच्छे से रिसीव नहीं कर रही है। क्राउड का भी ये मानना था कि Shuvo की क्लियरली बेटर कंडीशनिंग थी और एग्जैक्ट कंपैरिजन फ़ोटोज़ तो नहीं मिली हैं, लेकिन आप यहाँ इन फ़ोटोज़ में देख सकते हैं कि क्या फिज़ीक दोनों की थी, विनर की और रनर अप की जिसने प्राइज़ को किक किया है। कॉन्टेस्ट में अवेलेबल जजेस में से एक जज का ये मानना था कि उन्होंने ऐसा इंसिडेंट अपने 32 इयर्स के bodybuilding कैरियर में नहीं देखा है और कॉन्टेस्ट में टोटल 12 जजेस थे जिन्होंने बेस्ट को चूज़ किया था। एक जज का कहना था कि कॉन्टेस्ट में हार जीत होती रहती है, लेकिन एथलीट को वही चीज़ नहीं करनी चाहिए कि जो उसके लिए आगे प्रॉब्लम क्रिएट करे, और यहाँ पे Shuvo ने वही कर दिया है। आप अपनी नाराज़गी जाहिर कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से करने पे आपको नुकसान हो सकता है जो उन्हें लाइफ टाइम बैन के साथ मिला है। Shuvo को लाइफ टाइम बैन कर दिया है ऐसा करने के लिए। ON stage एक बॉडी बिल्डर के माइंड में बहुत से थॉट्स चल रहे होते हैं, सो जजेस पैनल को भी सोच समझकर एथलीट को सिलेक्ट करना चाहिए। बट यहाँ Shuvo का रिएक्शन भी गलत था। बहुत से ऐसे इवेंट्स में ऐसा होता है कि एक फेयर एडवांटेज दिया जाता है उनकी तरफ के एथलीट्स को, लेकिन ऐसी चीज़ को रोकना चाहिए। बहुत सी ऐसी लोकल फेडरेशंस हैं जो अपने एथलीट्स को एडवांटेज देती हैं। ऐसा करना गलत है क्योंकि एक एथलीट बहुत ईयर्स से, बहुत ईयर से वो प्रिपरेशन कर रहा होता है और अपनी फिजिक को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर आया होता है, और अगर आप उनके साथ ऐसा करेंगे तो उनका रिएक्शन ऐसा ही निकल कर आ सकता है। आपके क्या थॉट्स हैं अबाउट this, आप कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।